Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ और भी चीज़ें जो Decorator फंक्शन के बारे में, तो कुछ हम एग्जांपल सॉल्व करेंगे, उससे प्रैक्टिस करेंगे, जिससे आप बेहतर तरीके से Decorator फंक्शन के बारे में जान पाओगे। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि हमने इस टाइप का फंक्शन डिक्लेयर किया है, जैसे कि मल्टीप्लिकेशन, इसके अंदर दो वैल्यू जो कि दो पैरामीटर पास किया, उसमें रिटर्न में जो कि दोनों का मल्टीप्लिकेशन होकर आ रहा है। तो इसका आउटपुट किस इस टाइप का आना चाहिए, देख सकते हो, जैसे कि आउटपुट your function name, तो सबसे पहला फंक्शन का नाम आना चाहिए, बाद में फिर ये फंक्शन करता क्या, तो इसका डॉक स्ट्रिंग आना चाहिए, देख सकते हो दिस, तो this take the two argument and multiply them, तो ये आप कुछ भी चीज़ डॉक स्ट्रिंग आप लिख सकते हो और उसके बाद में उसका जो रिटर्न वैल्यू है वो आना चाहिए। तो ये चीज़ हम Decorator फंक्शन के थ्रू करेंगे, तो ये एक सॉल्व करेंगे और एक दूसरा हम ये सॉल्व करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हो ये मैंने फंक्शन क्रिएट किया हुआ है, तो इसके अंदर कितने भी हम आर्गूमेंट पास करेंगे तो वो सभी का मल्टीप्लीकेशन करके हमें वैल्यू दे देगा। पर इसमें ये चीज़ डिफरेंट है कि आप इसके अंदर इंटीजर वैल्यू होना चाहिए, इंटीजर के अंदर कोई भी लिस्ट है, आप देख सकते हो जैसे आर्गुमेंट मैंने पास किया इसके अंदर कोई लिस्ट है, तो इसमें बता देना चाहिए enter input is not integer या फिर इनपुट इज रॉन्ग, कुछ भी चीज़ आप ऐसा प्रिंट करा सकते हो। तो ये भी Decorator फंक्शन के थ्रू, और जो कि आउटपुट में आपने लिस्ट डाला हुआ है इसके अंदर, तो आपका नन करके आ जाना चाहिए। और यदि ये लिस्ट नहीं है तो इन सभी का मल्टीप्लिकेशन करके दे देना चाहिए, सभी इंटीजर है। तो ये चीज़ हम Decorator फंक्शन के थ्रू क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहला फर्स्ट वाले का क्रिएट करता हूँ, तो इधर हम सबसे पहले इंपोर्ट कर लेते हैं फ्रॉम फंक टूल को। तो आप अभी तक Decorator के वीडियो नहीं देखे, आप डायरेक्ट ये वीडियो देख रहे हो तो लास्ट वीडियो को आप देख लीजिए। तो कुछ वीडियो से जो Decorator के ऊपर बनी हो तो सभी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वो पहले देख लोगे तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो इधर मैं फंक टूल को इंपोर्ट करता हूँ, ये इंपोर्ट, और इसके अंदर से हम रैप्स को इंपोर्ट करेंगे। तो देख सकते हो मैंने रैप्स को इंपोर्ट कर लिया। अब इसके बाद में इधर मैं फंक्शन क्रिएट करता हूँ, तो इधर डिफाइन और इधर मैं लिखता हूँ मेन फंक्शन, जो हमारा मेन Decorator Decorator का फंक्शन रहेगा। तो ये मैंने मेन फंक्शन लिख दिया। अब इसके अंदर हम जो फंक्शन को कॉल करेंगे, जो कि जैसे देख सकते हो ये फंक्शन क्रिएट किया हुआ है, इसको यूज़ करेंगे। तो इधर मैं लिख देता हूँ कॉलिंग फंक्शन, कॉल फंक्शन लिख देता हूँ, ये मैंने कॉल फंक्शन लिख दिया। अब ये तो हमारा फंक्शन क्रिएट हो गया। इसके बाद में हम यूज़ करेंगे एथरेट और रैप्स। तो इसके अंदर कुछ भी चीज़ हम डॉक स्ट्रिंग को यूज़ कर रहे हैं, जैसे आप देखते हो ये फंक्शन का, तो इसकी डॉक स्ट्रिंग प्रिंट हो, ना कि इसकी प्रिंट हो जाए। तो इसके लिए हम एथरेट रैप्स जो कि इनबिल्ट Decorator बना हुआ है इसे हम कॉल करेंगे। तो आप देखते हो ये मैंने यूज़ किया, और ये किसके साथ में जो कि कॉल फंक्शन, तो ये इधर देख सकते हो कॉल फंक्शन, तो जो, जो भी फंक्शन के साथ में ये Decorator फंक्शन को यूज़ करेंगे तो इसकी जो डॉक स्ट्रिंग रहेगी वही प्रिंट होगी। तो इसके लिए हमने ये कॉल फंक्शन को यूज़ किया। तो उसके बाद में फिर हम इधर जो कि फंक्शन डिक्लेयर करेंगे जो दूसरे फंक्शन के साथ में फंक्शनैलिटी को ऐड करना है। तो डिफाइन न्यू फंक्शन लिख देता हूँ, ये मैंने न्यू फंक्शन लिख दिया। और इधर हम स्टार आर्क्स यूज़ करेंगे और डबल स्टार क्वार्क्स यूज़ करेंगे। तो ये double star kwargs and args मैंने यूज़ कर लिया। इधर आप नाम कुछ भी दे सकते हो, पर इधर अधिकतर लोग आर्क्स और क्वार्क्स ही देते हैं, जिससे आपको बेहतर तरीके से समझ में आए। और आपको नहीं पता है स्टार आर्क्स और डबल स्टार क्वार्क्स कैसे यूज़ करते हैं, तो इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो इसकी वीडियो आप पहले देख लीजिए। तो इधर मैं लगा देता हूँ कॉलम, कॉलम लगाने के बाद मैं इधर लिखता हूँ प्रिंट, प्रिंट लगाने के बाद मैं इधर लिखता हूँ एफ स्ट्रिंग, जो कि एफ स्ट्रिंग को हम यूज़ करेंगे। तो एफ स्ट्रिंग के बारे में भी नहीं पता, इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इधर मैं लिखता हूँ your function name, ये मैंने लिखा योर फ़ंक्शन नेम, बाद में फिर करली ब्रैकेट्स और हमारा जो फ़ंक्शन कौन सा है कॉल फ़ंक्शन, और उसके बाद में डॉट डबल अंडरस्कोर नेम, क्योंकि आप देख सकते हो ये मैंने नेम लिखा और डबल अंडरस्कोर, तो ये हमारा कॉल फ़ंक्शन जो कि जो भी फ़ंक्शन का नाम, जैसे ये मल्टीप्लिकेशन नाम है तो ये मल्टीप्लिकेशन प्रिंट कर देगा, मतलब एम यू एल जो नाम है ये प्रिंट कर देगा, और इधर लिख देता हूँ फ़ंक्शन, ये मैंने फ़ंक्शन लिख दिया। तो ये तो हमारा सबसे पहला जो कि एक लाइन जो ये आप देख सकते हो ये हमारी इधर तक हमारा काम हो गया है। अब हम आगे क्या करते हैं जो कि दिस इज़ अ मल्टीप्लिकेशन, और इसके बाद में फिर जो कि ये देख सकते हो doc string this is a multiplication, ये प्रिंट होना चाहिए, बाद में इसका रिटर्न वैल्यू करना चाहिए। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे प्रिंट, प्रिंट के बाद में फिर इधर वापस से एफ स्ट्रिंग यूज़ करूँगा, एफ स्ट्रिंग यूज़ करने के बाद में फिर हमारा जो कि करली ब्रैकेट के अंदर हमारे फंक्शन का नाम, क्या हमारा फंक्शन का नाम कॉल कर रहा है, कॉल फंक्शन, बाद में डॉट, बाद में फिर हमारा डॉक स्ट्रिंग, और ये देख सकते हो ये हमारा जो कि ये वाला लाइन भी हमारा सक्सेसफुली हो गया, मतलब यहाँ तक हमारा आउटपुट आ गया। अब हम बात करते हैं जो कि इसे रिटर्न करना है, जो कि इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन करके हमें 25 चाहिए। तो इधर बहुत ही सिंपल है, इधर रिटर्न लिखूंगा, रिटर्न लिखने के बाद में हमारे जो फंक्शन है देख सकते हो ये वाला कौन सा कॉल फंक्शन है, तो इसको हम रिटर्न करेंगे कॉल फंक्शन, और उसके बाद में आप देख सकते हो इधर पैरेंथेसिस लगाऊंगा, इधर स्टार आर्क्स लगाऊंगा, स्टार आर्क्स, और आप देख सकते हो डबल स्टार क्वाक्स, ये मैंने लगा दिया। इधर आपने जो ऊपर नाम दिया वही नाम आपको इधर भी देना रहेगा। इधर आप नंबर या फिर कोई दूसरा नाम दे रहे हो, star number double star numbers, तो इधर भी आपको star number double star number देना रहेगा। तो ये हो गया, ये तो हमने रिटर्न करा दिया, मतलब यहाँ तक हमारा मल्टीप्लिकेशन मतलब हो जाएगा। अब मेन चीज़ है जो कि इस फंक्शन को रिटर्न करना है, ये न्यू फंक्शन है, ये वाले फंक्शन को कॉल करेंगे तो ये रिटर्न करेगा न्यू फंक्शन को, फिर न्यू फंक्शन के अंदर जो भी फंक्शनैलिटी रहेगी वो कॉल होगी, और इसके अंदर हमारे जो कॉल फंक्शन को रिटर्न होएगा, बाद में फिर हमारा जो कि आउटपुट आ जाएगा। तो इधर मैं लिखता हूँ रिटर्न, ये रिटर्न लिखने के बाद में हमारा जो न्यू फंक्शन है तो ये मैंने न्यू फंक्शन को रिटर्न कर दिया। तो ये हमारा क्रिएट हो चुका है। अब मैं इसे रन करके आपको दिखा देता हूँ। तो इधर लिखता हूँ एथरेट, एथरेट को हम यूज़ करते हैं कोई भी Decorator फंक्शन को साथ में ऐड करने के लिए। तो इधर मैं मेरा मेन फंक्शन और उसके बाद में फिर मैं ये नीचे जो भी इसे मैं कमेंट कर देता हूँ, ये मैंने कमेंट कर दिया। अब मैं इसे सेव करता हूँ और ये हमारा क्लियर कोड और हमारा जो python वो फाइल नंबर है 144 और इसके बाद में से मैं रन करता हूँ। सॉरी रन ये सक्सेसफुली हो गया, पर आप देख सकते हो इधर मैंने फंक्शन को कॉल नहीं किया। इधर ये देख सकते हो ये प्रिंट एम यू एल और ये पैरेंथेसिस और इसके अंदर मुझे वैल्यू पास करना है फाइव फाइव। हाँ, तो ये मैंने फंक्शन को कॉल कर दिया, मतलब हमारा सक्सेसफुली रन हो गया। अब हमारा आउटपुट भी आ जाएगा। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने रन किया, your function name is M U L जो कि मल्टीप्लिकेशन फंक्शन है, बाद में this is a multiplication function, तो डॉक स्ट्रिंग के अंदर मैंने दिया हुआ है, तो आप लिख सकते हो take a two argument and multiply them, जो भी चीज़। और इधर आप देख सकते हो दोनों का मल्टीप्लाई करके हमें वैल्यू दे दिया है। तो इस तरह ही हमने जो कि Decorator फंक्शन ऊपर क्रिएट करके इसका सोल्यूशन ला दिया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट वाले का। तो ऊपर वाले को मैं कमेंट कर देता हूँ, फंक टूल को रहने देता हूँ क्योंकि इसे हम यूज़ करेंगे आगे, तो इसे तो मैं वहीं रहने देता हूँ। और इधर मैं इसे अनकमेंट करता हूँ।
तो आप देख सकते हो ये तो हम इसके साथ में कोई भी Decorator फंक्शन को यूज़ करेंगे तो इस, इसको कैसे क्रिएट करना है वो हम क्रिएट कर लेते हैं। तो इधर करना क्या है, जैसे कि कोई भी वैल्यू इंटीजर ना रहे, लिस्ट रहे, तो ये जो कि आउटपुट में आ जाना चाहिए कि नॉट इंटीजर वैल्यू या फिर enter input is not integer, तो इस टाइप का। और यदि सभी वैल्यू इंटीजर है तो सभी का मल्टीप्लिकेशन करके हमें वैल्यू आ जाना चाहिए। तो इधर क्या करना सबसे पहला डिफाइन, और डिफाइन इसके बाद सेम लिखता हूँ मैं मेन फंक्शन, ये मैंने मेन फंक्शन लिख दिया। और उसके बाद पैरेंथेसिस में जो हम फंक्शन को कॉल करेंगे तो कॉल फंक्शन, तो आप कुछ भी नाम दे सकते हो जो आपको याद रहे तो वैसे नाम देना। ये कॉल फंक्शन मैंने नाम दे दिया। इसके बाद में फिर इधर मैं एथरेट रैप्स को यूज़ करूँगा जो कि Decorator इनबिल्ट बना हुआ है, इधर हमने इसे इंपोर्ट कर लिया है ऑलरेडी, तो ये मैंने इंपोर्ट कर लिया। अभी किसके साथ वर्क करना चाहिए, कॉल फंक्शन के साथ में वर्क करना चाहिए जो कि ये कॉल फंक्शन है। इसके बाद में फिर मैं जो कि फंक्शन को डिफाइन करूंगा, जो फंक्शन की फंक्शनैलिटी को हम ऐड करेंगे दूसरे फंक्शन के साथ में। तो डिफाइन न्यू फंक्शन, तो ये न्यू फंक्शन और बाद में फिर पैरेंथेसिस के अंदर मैं इसके अंदर कितने भी आर्ग्यूमेंट पास कराएंगे तो स्टार आर्क्स और डबल स्टार क्वार्क्स को यूज़ करेंगे। ये यूज़ कर लिया। इधर मैं नाम चेंज कर लेता हूँ, हर बार ये नाम लूँगा तो आपको लगता रहेगा कि हर बार ये नाम लेता है, तो ये मैं महेंद्र नंबर्स लिख लेता हूँ और नंबर्स लिखने के बाद मैं इधर मैं लिख देता हूँ नम। तो ये मैंने नंबर्स नम ऐसे लिखा हुआ है, तो आप इधर लिख सकते हो वैल्यू, इनपुट वैल्यू, जो भी चीज़ आपको याद रहे। अब कॉलम लगाने के बाद में आप देख सकते हो जैसे कि इसके अंदर इंटीजर वैल्यू है तो ही आगे रन हो, नहीं है इंटीजर वैल्यू तो आपको इस टाइप का आउटपुट आना चाहिए। तो इधर हम एक लिस्ट क्रिएट करेंगे। तो इधर हम सबसे पहला वैल्यू फाइंड करने के लिए जो कि इंटीजर है, कैरेक्टर है या फिर फ्लोट है, डबल है, कुछ भी है वैल्यू, तो इसको फाइंड करने के लिए हम जो कि डेटा टाइप यूज़ करते हैं। तो इधर मैं एक लिस्ट क्रिएट कर लेता हूँ, न्यू डेटा टाइप। ये न्यू डेटा टाइप्स की मैंने लिस्ट क्रिएट कर ली है, उसके अंदर जो कि हम वैल्यू स्टोर करा देंगे और फाइंड कर लेंगे। तो ये तो मैंने कर लिया। अब इसको हमने कहाँ से फाइंड करना है, इसके अंदर हम स्टोर कराएंगे। सबसे पहला जितने भी वैल्यू इनपुट होंगे वन टू थ्री फोर, जैसे आप देखते हो ये वैल्यू इनपुट हो रहा है one two three four zero, तो सभी के टाइप्स क्या है, सभी के जैसे ये लिस्ट है, ये इंटीजर है, तो सभी के टाइप्स इसके अंदर हम स्टोर करा देंगे। तो इधर मैं एंटर करता हूँ, तो ये कैसे स्टोर कराएंगे, लूप चलाना पड़ेगा एक एक को चेक करने के लिए। तो फॉर आई इन किसके अंदर, आर्क्स, तो ये आर्क्स के अंदर हम लूप चला गया, इधर लगा देता हूँ जैसे कॉलम, कॉलम लगाने के बाद में आप देख सकते हो for I in args, sorry मैंने इधर आर्क्स नहीं लिया है, इधर मैंने लिया है नम, यह मैंने नम लिख दिया। नम लिखने के बाद में इसके बाद में हम एक एक का टाइप्स जो कि इसके न्यू डेटा टाइप लिस्ट के अंदर हम स्टोर करा देंगे। तो इधर लिखूंगा new data types dot append method को यूज करेंगे, बाद में पैरेंथेसिस लगाऊंगा, पैरेंथेसिस लगाने के बाद में लिखूंगा टाइप, जो कि टाइप फंक्शन को हम कॉल करेंगे। इसके बाद में फिर हमें किसका टाइप चेक करना, आई का। तो जो एक एक वैल्यू आ रहा है अभी फॉर एग्जाम्पल वन आ गया है आई के अंदर, तो वाई आई का टाइप चेक करेगा, बाद में टू आ गया तो टू का टाइप चेक करेगा। तो इस तरह ये एक एक अपेंड करते जाएगा। तो इधर हमें कंडीशन लगा देते हैं equal equal to true, true मतलब इंटीजर, तो इधर इक्वल इक्वल टू इंटीजर रहता है तो ट्रू और फॉल्स से डायरेक्ट हम ये स्टोर करा देंगे। तो इधर आप देख सकते हो type I equal equal to true है तो ये ट्रू स्टोर हो जाएगा, ये इक्वल टू ट्रू नहीं है तो फॉल्स स्टोर हो जाएगा। तो ये हम कंडीशन लगा देते हैं जिससे हमारा कोड और भी छोटा हो जाएगा।
और यही कोड मैं आपको एक लाइन में भी प्रिंट करके दिखाऊंगा तो वो भी बहुत ही सिंपल है। तो आप देख सकते हो ये तो हमने लगा दिया। अब इसके बाद में फिर इफ कंडीशन लगाएंगे, इफ ऑल, तो एनी और ऑल का वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, इसे कैसे यूज़ करना है तो वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा तो वो वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वो आप देख लीजिए। तो इधर हम यूज़ करेंगे ऑल को, ऑल जो कि इनबिल्ट फंक्शन है जो कि हमें यूज़ करने मिलता है और इसमें कुछ फंक्शनैलिटी मिलती है जिससे हमारा कोड भी छोटा हो जाता है और कुछ अच्छी फंक्शनैलिटी भी मिल जाती है। तो इधर मैं लिखता हूँ ऑल डेटा टाइप्स, तो आप देख सकते हो ऑल न्यू डेटा टाइप, जो भी ये डेटा टाइप के अंदर ट्रू है, मतलब ऑल और एनी, एनी का मतलब क्या होता है एक भी, और ऑल मतलब क्या होता है सभी ट्रू है तो ये कंडीशन चलेगा, नहीं तो जो कि कंडीशन नहीं चलेगा। तो सभी ट्रू होएंगे। इधर आप देख सकते हो इधर हमने इक्वल इक्वल टू इंटीजर, तो इधर हमने स्टोर करा दिया है न्यू डेटा टाइप के अंदर जो कि ट्रू और फॉल्स, वो आपको नहीं पता ये ट्रू और फॉल्स स्टोर हुआ है कि नहीं, तो इधर मैं प्रिंट भी करा देता हूँ। इधर न्यू डेटा टाइप्स, तो इसे मैं प्रिंट करा दूंगा तो आपको दिखने भी लग जाएगा आउटपुट में जो कि ट्रू और फॉल्स है कि नहीं। तो इधर आप देख सकते हो if all new data type, तो मतलब इधर कंडीशन लग गई सभी डेटा टाइप ट्रू है तो क्या रिटर्न होना चाहिए, तो इधर रिटर्न हो जाना चाहिए हमारे फंक्शन को। तो अब जैसे तो कॉल फंक्शन, उसके बाद में फिर जो कि हमारे फंक्शन का इधर पास कर देता हूँ star num and double star numbers, तो ये मैंने जो कि ऊपर पास किए होते ये मैंने पास कर दिया। और यदि नहीं है तो क्या होना चाहिए, क्योंकि एल्स पार्ट चलना चाहिए, एल्स और बाद में कॉलम और बाद में फिर मैं प्रिंट करा दूंगा enter input is not integer, enter input is not a integer. तो देख सकते हो enter input is not integer, तो ये मैंने जो कि प्रिंट करा दिया, तो ये हमारा कंडीशन लग गया। अब इसके बाद में हम रिटर्न करेंगे इस फंक्शन को, तो ये तो हमने ये पूरा फंक्शन इनबिल्ट वाला फंक्शन क्रिएट कर लिया, अब इसे रिटर्न भी करना पड़ेगा, नहीं तो फिर हमारा आउटपुट नहीं आएगा। तो इधर ये पैरेंथेसिस इसको कट कर दिया है। अभी एंटर करता हूँ, एंटर करने के बाद मैं इधर लिखता हूँ रिटर्न, और रिटर्न करने के बाद न्यू फंक्शन, तो ये मैंने इसे रिटर्न कर दिया। अब हम इस फंक्शन को यूज़ करेंगे, इस जो कि इस फंक्शन के साथ में वो चेक करेंगे कि इस टाइप का हमारा आउटपुट आ रहा है कि नहीं। तो इधर इस फंक्शन को Decorator फंक्शन को यूज़ करने के लिए एथरेट और इधर लिखते हैं मेन फंक्शन। तो आप देख सकते हो ये Decorator फंक्शन को मैंने ले लिया है। अब इसके बाद में मैं जो कि इधर प्रिंट कराता हूँ, जो कि मैंने ऑलरेडी प्रिंट कराया हुआ है। अब मैं इसे सेव करता हूँ, सेव करता हूँ, नीचे के कोड को क्लियर कर देता हूँ जिससे आपको क्लियरली दिखे। ऊपर मैंने कमेंट किए हुए ऑलरेडी सभी कोड्स को। अब मैं इसे सेव करता हूँ और रन करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने इस कोड को रन किया तो इधर आप देख सकते हो जो कि हमने इधर एक लिस्ट ली हुई है print print new data type, तो ये वाली लिस्ट हमारी ब्लैंक आ रही है। क्यों ब्लैंक आ रही है अभी हम देख लेंगे। उसके बाद में आप देख सकते हो enter input is not integer, तो ये जो कि हमने इधर एक लिस्ट भी लगाई हुई थी इसकी वजह से हमारा आउटपुट में जो कि सक्सेसफुली प्रिंट नहीं हो रहा है, तो जो कि रिटर्न नहीं कर रहा सभी का मल्टीप्लीकेशन, तो ये तो राइट है। उसके बाद में नन आ जा रहा है। तो इधर इसका सोल्यूशन देख लेते हैं, जैसे कि ये लिस्ट हमारी ट्रू और फॉल्स की एम्प्टी आ रही है, तो इधर देख सकते हैं new data type equal to list लगाया। तो इधर हमने क्या गलती की, जैसे आप देख सकते हो इसके बाद ही मैंने प्रिंट करा दिया, इसके बाद में हमारा फॉर लूप चल रहा है, तो इसके अंदर हमारा ऐड नहीं हो रहा है, जो कि ब्लैंक लिस्ट ही प्रिंट कर दे रहा है, तो इसे मुझे कट करना पड़ेगा।
इधर से इधर से कट करने के बाद में मुझे इसे ऐड करना पड़ेगा जो कि फॉर लूप के बाद में। तो इधर मैं इधर ऐड कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो इधर मैंने ऐड कर दिया तो ये फॉर लूप चलेगा, अपेंड करेगा, बाद में हमारा डेटा टाइप जो कि प्रिंट कर देगा। अब मैं इसे सेव करता हूँ और इधर जो कि ये स्पेस है इसे मैं हटा देता हूँ। अब मैं सेव करता हूँ, रन करता हूँ। जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो हमारा true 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 false. तो आप देख सकते हो लास्ट का वैल्यू जो कि मैंने लिस्ट लिया हुआ तो उसकी वजह से इधर फॉल्स आ गया, तो enter input is not integer, तो ये हमारा आ गया। तो इधर मैं इससे जो कि कट कर देता हूँ। अब मैं इधर आप देख सकते हो ये लिस्ट लिया हुआ इसे मैं हटा देता हूँ। अब मैं इसे सेव करता हूँ, रन करता हूँ, तो सभी का मल्टीप्लीकेशन करेगा तो one into two two, two into three six, six into four twelve, twelve into five जो कि हमारा हो जाता है सिक्सटी। अब हमारा आउटपुट में आ जाना चाहिए सिक्सटी। तो इधर मैं इसे रन करता हूँ, तो जैसे रन करूँगा सॉरी वन ट्वेंटी जो कि सिक्स इंटू फोर हमारा ट्वेंटी फोर होता है, तो ट्वेंटी फोर इंटू फाइव करेंगे तो वन ट्वेंटी, तो हमारा ये करेक्ट आंसर आ गया है जो कि वन ट्वेंटी। तो ये इधर आप देख सकते हो ट्रू फॉल्स ट्रू फॉल्स भी मैंने इधर लगा दिया। और इधर आप देख सकते हो इधर मैं कुछ और ले लेता हूँ, इधर मैं ना आ, लिख देता हूँ महेंद्र, इधर मैं जो कि कोई कैरेक्टर ले लेता हूँ, जैसे मतलब स्ट्रिंग ले लेता हूँ, तो इधर भी मैंने स्ट्रिंग ऐड कर दिया है। वैसे मैं रन करता हूँ तो आप देखते हो enter input is not integer, तो हम तो ये हमारा कोड सक्सेसफुली रन हो रहा है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो ये कोड मैंने बहुत ही लंबा लिखा हो, तो इसे आपको छोटे में करना तो वो भी आप कर सकते हो। तो कैसे करना बहुत ही सिंपल है। जैसे आप देख सकते हो जो इधर मैं इसे कमेंट कर देता हूँ तो ये इतना कोड आप देख सकते हो फॉर लूप लगाया है, ये इधर आप देख सकते हो न्यू डेटा टाइप तक मैंने ये लिया हुआ, तो इसे मैं कमेंट कर देता हूँ और यही कोड हम दो से तीन लाइन में कर देंगे तो वो कैसे होएगा। इधर हम यूज़ करेंगे लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को। लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बनाए हुए हैं, तो जिससे हमारा कोड एक लाइन में दो लाइन में हो जाता है। तो उसके वीडियो आप देखना चाहते हो तो उसकी वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो इधर हमने लिखना है इफ़ ऑल पैरेंथेसिस लगाना है। पैरेंथेसिस लगाने के बाद में हम लिस्ट कॉम्प्रिहेंशन को यूज़ करेंगे तो लगाएंगे हम जो कि स्क्वायर ब्रैकेट, स्क्वायर ब्रैकेट लगाने के बाद में इधर जो कि हम कंडीशन लगाएंगे सबसे पहला चेक करने का, तो टाइप, टाइप लिखने के बाद में फिर आप जो कि पैरेंथेसिस में बताओगे किसका टाइप चेक करना आई। अब ये आई किधर से आपको मिलेगा, तो ये आई हमें मिलेगा जो कि फॉर लूप लगा के। तो सबसे पहले हमें कंडीशन क्या लगाना है, इक्वल इक्वल टू इंटीजर, तो ये मैंने इंटीजर लगा दिया। अब ये आई को फाइंड करना है, कहाँ से फाइंड करेगा, फॉर I इन जो कि नम्स के अंदर से। तो ये नम्स नाम का जो कि आर्क्स हमने बनाया हुआ तो उसके अंदर से हम ये फाइंड करेंगे। और इधर मैंने तीन बार इक्वल टू लगा दिया तो एक बार हटा देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये हमारा जो कि कंडीशन एकदम सक्सेसफुली हो गया। तो ये कंडीशन ट्रू होता है, मतलब ये सभी ट्रू होते हैं कंडीशन, तो इधर हमें जो कि रिटर्न कराना है। तो इधर जो कि कॉलन लगा देता हूँ, इधर लिखता हूँ रिटर्न। रिटर्न करने के बाद में हमें क्या रिटर्न कराना है, जो कि हम जो फंक्शन को कॉल करें, कॉल फंक्शन, बाद में फिर इधर लिखूंगा स्टार नम्स और बाद में कॉमा डबल स्टार नंबर्स। तो आप देख सकते हो ये दोनों को मैंने रिटर्न कर दिया। रिटर्न करने के बाद में हमारा सक्सेसफुली रन हो जाएगा। और यदि ये नहीं रहता, ये मतलब ये कंडीशन फॉल्स हो जाता है, तो इधर प्रिंट हो जाना चाहिए डायरेक्ट जो हमने इधर दिया हुआ था। तो इसे मैं कॉपी करता हूँ इधर से, तो ये मैंने कॉपी किया और इधर मैं पेस्ट कर देता हूँ और इधर से डबल कोट से एक बार हटा देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये हमारा कोड जो कि तीन लाइन में होगा, ये भी सेम वर्क करेगा जिस तरह ये हमारा कोड वर्क करेगा। तो इसे मैं रन करके आपको दिखा देता हूँ।
अब मैं इसे सेव करता हूँ और इधर मैं रन करता हूँ। तो जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो 120 हमारा सक्सेसफुली प्रिंट हो जा रहा है, जो कि इसके अंदर सभी नंबर है। और इधर आप देख सकते हो इधर मैं कॉमा लगाता हूँ, वो कोई स्ट्रिंग पास कर देता हूँ। तो ये मैंने स्ट्रिंग पास कर दिया है और इसे मैं सेव करता हूँ और रन करता हूँ। जैसे मैं रन करूँगा तो आप देख सकते हो enter input is not a integer. तो ये वाला हमारा कोड रन हो रहा है। तो आई होप आपको समझ में आ गया रहेगा Decorator फंक्शन के बारे में। तो जितनी चीज़ें मैंने बताई उतनी चीज़ें आप प्रैक्टिस कीजिए। इसका सोर्स कोड भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। तो नेक्स्ट वीडियो में देखिएगा हम और भी चीज़ें, तो नेक्स्ट वीडियो की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए, नीचे बेल आइकन उस पर भी क्लिक कर दीजिए, जब मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो thank you so much for watching this video.